श्रियस अयर की कप्तानी में कॉलकता नाइट राइडर्स ने धमाल मचा दिया है उसने इंडियन प्रीमियर लीग 2024 का फाइनल मुकाबला अपने नाम कर लिया है और तीसरा खिताब चीत लिया है ये मैच रव्यार 26 मेई को चैने के चैपाक स्टेडियम में खेला गया था जो की एक तरफा रहा फाइनल में पैट कमीन्स की कप्तानी वाली संराइजर्स हैदराबाद टीम को केकियार के हाथों आठ विकेट से शर्मनाख खार जहिलनी पड़ी है इस मैच में हैदराबाद टीम ने टॉस से जीत कर पहले बल्लेबाजी करते हुए 114 रनों का मामूली टारगिर दिया इसके बाद केकायट की टीम ने दो विकेट गमा कर 10 तशंबल अवर में ही मुकाबला और खिताब दोनों अपने नाम कर लिया टीम के लिए विकेटर सायर ने 26 गेंदों पर 52 रनों की नाबाद आतीशी पारी खेली जबकि रह्मानुल्लह गुर्बाज ने 32 गेंदों पर 49 रन मनाए हैदराबाद के लिए पैट कमिन्स और शहवाज एहमद ने एक एक विकेट लिया हार के बाद सबसे महेंगे कप्तान पे एक बार फिर से सवाल उड़ गए है इस मैच में हैदराबाद टीम के कप्तान पैट कमिन्स शुरुआस से ही गलत फैसले लेते हुए नज़राए हदराबाद फ्रेंचाइजी ने कमिन्स को निलामी में 20 करूर से ज़ादा की कीमत पर बोली लगा कर खरीदा था कमिन्स अब तक के सबसे महेंगे कप्तान है 20 करूरी कप्तान फाइनल में चोकर्स नज़राए मैच में कमिन्स ने टॉस जीता था इसके बाद उन्होंने पहले बल्ले बाजी का फैसला लिया जो की गलत साबित हो गया जबकि टॉस के बाद के क्यार के कप्तान शुएस आये ने कहा था कि यदि वो टॉस जीतते तो पहले गेंदबाजी का फैसला करते क्योंकि पहली पारी में पिच गिंदबाजी के लिए अच्छी थी जबकि कमिंस पिच को सही धंग से पढ़ ही ना सके और पहले बलेबाजी का फैसला करके खुद के बैरों पर कुलहाडी मार दी तो से जीत कर पहले बैटिंग करने उतरी हैदराबाद की टीम की शुरुआत बहद खराब रही उसने 21 रनों पर ही तीन विकेट गवा दिये थे ओपनर ट्रेविस हैड खाता भी ना खोल सके जबकि अभीशेक शर्मा ने दो राहूल तिरपाथी ने नो रन पर अपने विकेट गवा दिये और इसी फ्लोप टॉप ओडर के कारण हैदराबाद की पूरी टीम मुश्किल में आ गई यहाँ से टीम जराभी समभलना सकी और 113 रनों पर धेर हो गई